सभी महानुभावों को मेरा सादर जय जिनेंद्र। और अब हम पढ़ने वाले हैं उनहत्तरवें नंबर के श्लोक को। ये सामने हमारा उनहत्तरवां नंबर का श्लोक है और इस श्लोक में ये बताया जा रहा है कि दिग्व्रत लेते कैसे हैं। पिछले श्लोक में हमने ये देख लिया था कि दिग्व्रत लेना है, ठीक है, दिग्व्रत कैसे लेना है अब ये श्लोक में बताएंगे, है ना। तो दिग्व्रत का महत्व, दिग्व्रत क्यों लिया जाता है, इसको पहले बता चुके हैं कि सूक्ष्म पापों की विनिवृत्ति के लिए, है ना, सूक्ष्म पापों को दूर करने के लिए दिग्व्रत लिया जाता है। और दिग्व्रत में दसों दिशाओं की मर्यादा को स्थापित किया जाता है आजीवन के लिए। अब मर्यादा कैसे लें इसको बता रहे हैं, तो चलिए पढ़ना प्रारंभ करते हैं श्लोक को। मकरा कर सरिदटवी, ठीक है, मकराकर सरिदटवी गिरि जनपद योजनानि मर्यादा प्राहुर्दिशां दशानां प्रतिसंहारे प्रसिद्धानि। चलिए पूरा पढ़ते हैं। मकराहुर्दिशां दशानां प्रतिसंहारे प्रसिद्धानि। ठीक है, क्या कह रहे हैं, बता रहे हैं कि मकराकर, मकर बोलते हैं मगरमच्छ को, और मकर प्लस आकर, यहाँ पर संधि विच्छेद होगा तो मकर प्लस आकर बनेगा। आकर का मतलब होता है खजाना, ठीक है, जहाँ पर स्टोर होता है कोई चीज़ उसको आकर बोलते हैं। तो मकर मतलब मगरमच्छों का खजाना जो है वो क्या है, समुद्र है। समुद्र में ही सबसे ज़्यादा मगरमच्छ मिलते हैं। तो मकराकर एक शब्द बन गया जो कि समुद्र का पर्यायवाची है, ठीक है। तो मकराकर मतलब समुद्र। फिर यहाँ से निकलेगा सरित, ठीक है, ये दा जो है ना वो दा को आधा रखना है। संस्कृत में मूल शब्द सरित होता है, ठीक है, सरित होता है, लेकिन वो फिर ता का दा हो जाता है, ठीक है। सरित, सरित मतलब नदी। फिर इधर से दा में से आ निकलेगा तो बन जाएगा अटवी, अटवी।
तो समुद्र, नदी और अटवी। तो समुद्र समझ गए और नदी भी समझ गए और अटवी। अटवी को बोलते हैं भयंकर जंगल, जो घना जंगल होता है, पहाड़ी युक्त जंगल जो होता है उसको अटवी कहते हैं, है ना? जहाँ पर ऊंची नीची पहाड़ियाँ भी हों और घना जंगल भी हो। और जनपद, जनपद मतलब कस्बा, शहर आदि। और योजनानी, योजन ये लंबाई नापने की इकाई है, ग्रंथों में योजन शब्द आता है। और चार कोस का एक योजन होता है जो लौकिक परिगणना के लिए होता है। और एक कोस दो मील का होता है, एक मील एक दशमलव छः किलोमीटर का होता है, ठीक है, अर्थात एक कोस तीन दशमलव दो किलोमीटर। और जो चार कोस बराबर है तो बारह पॉइंट आठ, ठीक है, तो लगभग तेरह किलोमीटर, बारह तेरह किलोमीटर का जो लौकिक योजन है वो होता है। उसकी मर्यादा प्राहुः, ये मर्यादा मतलब मर्यादा सीमा, यहाँ पर निकलेगा प्राहुः और दिशाम, ऊपर जो राह है उसका विसर्ग हो जाएगा तो प्राहुः बन जाएगा, इधर लिखा हुआ है प्राहु, ठीक है। प्राहु मतलब कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं? मर्यादा, सीमा कहते हैं। किसकी सीमा? दिशाम, यहाँ पर लिखा है दिशाम, दिशाओं की, कितनी? दशानाम, दसों दिशाओं की, दसों दिशाओं की मर्यादा को कहते हैं। किस लिए? प्रतिसंहारे, अर्थात सीमा बनाने के लिए, या फिर उसका परिमाण, एक माप, एक निश्चित एक पॉइंट बनाने के लिए उसका परिमाण वाली चीज़ों से जोड़ लेंगे इन सब जगह। मतलब प्रसिद्ध मकराकर जो समुद्र है, प्रसिद्ध नदी, प्रसिद्ध अटवी, प्रसिद्ध गिरी, प्रसिद्ध जनपद मतलब शहर, कस्बा आदि, इन सबको दसों दिशाओं के परिमाण करने के लिए, प्रतिसंहार करने के लिए मर्यादा प्राहु सीमा कहते हैं। कहने का आशय यही है कि दिग्व्रत यदि किसी को लेना है तो उसके ज्ञान में जो प्रसिद्ध नगर, पर्वत, अटवी, नदी, समुद्र जो भी हो, वो उनका नाम लेकर के वहाँ तक का वह सीमांकन कर सकता है। ठीक है, जैसे आप कह दें कि मैं दक्षिण में हिंद महासागर या अरब सागर तक नहीं जाऊंगा, पूर्व पश्चिम में इस तरफ बंगाल की खाड़ी से बाहर नहीं जाऊंगा, ठीक है, ऊपर हिमालय पर्वत से आगे नहीं जाऊंगा, नीचे कन्याकुमारी से आगे नहीं जाऊंगा, कन्याकुमारी जनपद हो गया, हिमालय पर्वत हो गया, बंगाली खाड़ी अरब सागर समुद्र हो गया। और यदि और छोटा करना है तो आप दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और कोई कुछ भी शहर आप सीमा के लिए बांध सकते हैं। तो प्रसिद्ध शहरों को, नगर, नदी आदि को कि मैं जमुना नदी, गंगा नदी के उस तरफ नहीं जाऊंगा, इस तरफ से, इस टाइप से कुछ भी मर्यादा ले सकते हैं। तो ये है दिग्व्रत लेने का तरीका। ठीक है, तो कोई ज़्यादा विशेष इसमें समझने की बात नहीं है, छोटी सी बात है कि कैसे लेना है। तो वो ज़्यादा पढ़ने के लिए भी नहीं है, ज़्यादा खास यही चीज़ें हैं। अब आगे चलते हैं, और ये चूँकि पहले हम बता ही चुके थे कि इससे होता क्या है, तो इनसे जो हमारी सीमा के बाहर जो सूक्ष्म पाप हैं जो चल रहे हैं निरंतर। अब आप सोचोगे कि हम तो वहाँ जाएंगे नहीं, यदि यदि हम व्रत ना भी लें तो भी हम यदि वहाँ नहीं जाते हैं तो फिर मतलब सीमांकन करने की आवश्यकता क्या है, नियम लेने की आवश्यकता क्या है। पाप तो तभी होगा जब हम वहाँ जाएंगे। मान लीजिए हम ज़िंदगी भर दिल्ली गए ही नहीं, हम ज़िंदगी भर नीचे कन्याकुमारी तक गए ही नहीं, तो जब गए ही नहीं तो हमें उस जगह का पाप क्यों लगेगा? जब जाएंगे तभी लगेगा। तो फिर ये सीमांकन करने की क्या आवश्यकता है? तो ऐसा नहीं है। आचार्य कहते हैं कि यदि हमारा सीमांकन नहीं है तो पूरे संसार में, पूरे संसार में कहीं भी यदि कोई पाप हो रहा है तो हमारा उसमें समर्थन होता है, क्योंकि हम उसको रोक नहीं सकते। इसलिए यदि आप संकल्प नहीं लेते हैं, हम संकल्प नहीं लेते हैं, तो हमारा उसमें अनुमोदना का पाप चलता रहता है। इसलिए उन सबको बचने के लिए उन सबको बचने के लिए हमें ये नियम लेना आवश्यक है। ठीक है, चलिए अगला श्लोक पढ़ लेते हैं। अब सत्तरवें नंबर का श्लोक है, इसमें यही बताया गया है कि दिग्व्रत में मर्यादा बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन एक बात कही है इसमें, उसको अपन को याद रखना है। चलिए पहले पढ़ लेते हैं श्लोक को। अवधेर बहिरणुपाप, अवधेर बहिरणुपाप प्रतिविरतेर दिग्व्रतानि धारयताम। पंच महाव्रत परिणति मणुव्रतानि प्रपद्यन्ते। ठीक है, पूरा लय के साथ पढ़ लेते हैं एक बार। अवधिर्बहिरणुपाप प्रतिविरतेर्दिग्व्रतानि धारयताम पंच महाव्रत परिणति मणुव्रतानि प्रपद्यन्ते। क्या कहते हैं? अवधेर वही, अवधेह, रा का विसर्ग हो जाएगा ऊपर वाले, अवधेह वही, अवधि, अवधि शब्द का ये पंचमी एक वचन है। तो अवधि, अवधि मतलब होता है सीमा, ठीक, और वही मतलब बाहर। तो सीमा से बाहर जो हमारी बाउंड्री है, जो हमने सीमांकन किया था, सीमा बांधी थी, उसके बाहर अणु, अब देखो बही ये रा है, उस रा में से आ निकल जाएगा तो आधा रा बचेगा, और रा का बन गया विसर्ग, तो हो गया बही, बही मतलब बाहर। अब आ निकला तो हो गया अणुपाप प्रतिविरते। अणुपाप, अणु मतलब अर्थात दूर होने से। दिग्व्रत हमने ले लिया है, इस कारण से हमारा क्या हो गया, सूक्ष्म पाप से हमारी निवृत्ति हो गई, छूट गए हम सूक्ष्म पाप से। तो सूक्ष्म पापों से छूट जाने के कारण फिर आगे कहते हैं दिग्व्रतानि धारयताम, दिग्व्रतों को धारण करने वाले का या दिग्व्रतों को धारण करने वाला ठीक है, जो पुरुष है उसको क्या होता है? पंच महाव्रत परिणति अणुव्रतानि प्रपद्यन्ते। पंच महाव्रत परिणति, पंच महाव्रत के रूप में परिणति, परिणत हो जाते हैं। कौन? अणुव्रपा, अणुव्रतानि, अणुव्रत प्रपद्यन्ते मतलब हो जाते हैं, प्राप्त होते हैं। जो उसके जो अणुव्रत है ना गृहस्थ के, वो अणुव्रत पांच महाव्रतों के रूप में परिणत हो जाते हैं, प्राप्त हो जाते हैं। क्या कहा? व्यवस्थित रूप से समझ लीजिए एक बार कि दिग्व्रतानि धारयताम, दिग्व्रतों को धारण करने वाले पुरुष को अवधि के बाहर पापों की प्रतिवृत्ति निवृत्ति हो जाने से, अणुव्रतों को धारण करने वाले पुरुष का जो उसकी सीमा है, जितनी उसने बांधी है, उस सीमा के बाहर उसको दुनिया से कोई लेना देना नहीं। इस कारण से वहाँ पर जितने भी पाप हो रहे हैं, स्थूल सूक्ष्म, उसके जो अणुव्रत हैं वो सीमा के बाहर पांच महाव्रत के रूप में परिणत हो जाते हैं। देखो कितनी बड़ी बात है कि गृहस्थ जो है ना, घर बैठे बैठे महाव्रत का पुण्य ले रहा है, महाव्रत का फल प्राप्त कर सकता है। कितना बड़ा व्रत है ये दिग्व्रत कि यह घर भी नहीं छोड़ना पड़ रहा है और महाव्रतों का फल भी मिल रहा है। अब बताइए कौन नहीं है जो लेना चाहे इन व्रतों को? हम्म? जिसके जीवन में कम से कम यदि ऐसा हो गया है कि हाँ ज़िंदगी में बहुत कुछ कर लिया है, पूरी ज़िंदगी हमने पचास साठ साल की ज़िंदगी निकाल दी अपने जीवन को व्यवस्थित करने में, पैसा कमाने में, परिवार आदि को पालन पोषण करने में, अब यदि ऐसा समय आया है कि हम ऐसी सीमा बांध लें और अपने आप को संकुचित कर लें और घर बैठे ही उन उतने सारे जो पूरे विश्व में पाप चल रहे हैं उन पापों से छूट करके और उस क्षेत्र संबंधी महाव्रत को धारण कर लें, ये बहुत बड़ी बात है। और श्रावकाचार में ये जो बात कही है ये अपने आप में एक अद्वितीय है। इसको बहुत ज़रूरी है समझना कि एक गृहस्थ को भी महाव्रती का फल प्राप्त करा दिया आचार्य समंतभद्र स्वामी ने। इसलिए इस बात को समझना चाहिए। यही यहाँ पर मूल अर्थ है, टीका में ज़्यादा विशेष कुछ भी नहीं है, इसलिए इसी को मूल रूप से समझना है कि दिग्व्रत धारण करने वाले पुरुष का अवधि के बाहर चूँकि सूक्ष्म पापों की विनिवृत्ति हो जाती है, व्रत हो जाता है, इसलिए उसके जो अणुव्रतानी, जो अणुव्रत हैं, वो पंच महाव्रत परिणति प्रपद्यन्ते, पांच महाव्रत की परिणति में प्राप्त हो जाते।